Dear students, good morning. आज हम आपकी poem The Road Not Taken, the road वह सड़क, नॉट टेकन जिसे हमने नहीं लिया, जिस पर हम नहीं चले, इस कविता को लिखा है रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने। रॉबर्ट फ्रॉस्ट एक अमेरिकन कवि हैं, अमेरिका के प्रसिद्ध कवियों में से एक हैं। उन्होंने लिखा है इस पोएम को। रॉबर्ट फ्रॉस्ट अपनी कविता में सरलताओं के लिए, अपनी अंतर्दृष्टि के लिए और अपने सामान्य विचारों के लिए, अनुभवों के लिए जाने जाते हैं। आइए पढ़ते हैं poem. Two roads diverged in a yellow wood. लेखक एक वन में जा रहा है, पोएट यहाँ पर एक वन में जा रहा है, तो उसे रास्ते में दो मिलते हैं जंगल में जाते हुए। द टू रोड्स, दो सड़कें, डाइवर्ज्ड विभाजित हुई, डाइवर्ज मीन्स होता है विभाजित हुई। इन ए येलो वुड, वन कैसा है? येलो वुड है। येलो वुड आप जानते हैं जब पतझड़ का मौसम होता है तो पतझड़ के मौसम में पत्ते गिरते हैं और पत्ते पीले होकर नीचे गिरते हैं वृक्ष से। तो एक ऐसे वन में जा रहा है जहाँ पतझड़ का मौसम है और उससे दो रास्ते दिखाई पड़ते हैं, जहाँ रोड विभाजित हो गई है दो रोडों में, दो सड़कों में विभाजित हो गई। कहता है एंड सॉरी, और मुझे दुख है, I could not travel, कि मैं यात्रा नहीं कर सकता हूँ बोथ दोनों पर। अब दो मार्ग आ गए हैं उसके सामने, तो कहता है मैं दोनों मार्गों पर यात्रा नहीं जारी रख सकता हूँ, क्योंकि जाएगा तो अकेला पोएट है, जाएगा एक ही रास्ते पर। कहता मैं दो रास्तों पर नहीं चल सकता हूँ। And be one traveller long I stood, तो बी वन ट्रेवलर, एक यात्री होने के कारण लॉन्ग लंबे समय तक आई स्टूड में ठहरा रहा उस वन में, मैं रुका रहा। एंड लुक डाउन, मैंने नीचे देखा, दोनों रास्तों पर मैंने नीचे देखा। As far as I could, जितना मैं कर सकता था उतना मैंने उसको देखा। To where it went to, to where कहाँ को, ये रास्ता कहाँ को, इट बेंट, बेंट मीन्स मुड़ा हुआ, तो ये रास्ता कहाँ को मुड़ा हुआ है? In the undergrowth. Undergrowth means घनी झाड़ियाँ। तो देखता है एक रास्ते पर झाड़ियाँ हैं और ये कहाँ को जाता है, किधर मुड़ा हुआ है, उसे पता नहीं है। तो दो रास्ते हैं, एक रास्ते पर बहुत से लोग आए गए हैं, तो जिस रोड पर बहुत लोग चलते हैं, आपने जंगल में देखा होगा वहाँ पर घास इत्यादि नहीं होती है, साफ़ सुथरा रास्ता होता है। और जिस पर कम लोग चले होते हैं उस पर झाड़ियाँ भी होती हैं, घास भी उगी हुई होती है। तभी वो कहता है to where it went in the undergrowth, इस पर झाड़ियाँ भी हैं। देन टुक द अदर, कहता है देन तब took the other just as fair, कहता दूसरा रास्ता ही लेना सही रहेगा। And having perhaps the better claim, and having perhaps, और शायद मैं परहैप्स में शायद हैविंग रखूँगा, द बेटर क्लेम बेहतर अधिकार मैं इसके बारे में कर सकूँगा, बेहतर क्लेम कर सकूँगा। बिकॉज क्योंकि ये वाला रास्ता कैसा है, it was grassy, it was grassy घास से युक्त है, घास है, क्योंकि इस पर लोग अधिक चले नहीं हैं, इस मार्ग पर घास है। Grassy and wanted wear, wanted wear प्रयोग में आकर घिसना, कहते घास है जो प्रयोग में आकर घिसना चाहती थी, तो उस मार्ग पर अभी बहुत कम लोग चले हैं। फिर कहता है इस मार्ग को मैं चुनूंगा। Though as for that the passing there, though यद्यपि as for that passing there वहां से गुजरना, had worn really about the same, really वहां से गुजरना कैसा होगा, वास्तव में अबाउट द सेम ठीक वैसा ही होगा। वो कहता है दो रास्ते हैं, मैं इस रास्ते से जाऊंगा जिस रास्ते पर घास उगी हुई है, जिस पे कटीली झाड़ियाँ भी हैं, और दूसरा वाला रास्ता साफ़ सुथरा है, उस पर लोग चले हैं, तो मैं उस रास्ते को चुनूंगा और हो सकेगा तो भविष्य में पुनः मैं लौट कर इस मार्ग से चलूँगा। फिर कहता है and both that morning, and both और दोनों ही, दैट मॉर्निंग उस सुबह, इक्वली ले, मेरे सामने दोनों रास्ते इक्वली समान रूप से ले पड़े हुए थे। In leaves no step had trodden black, in leaves वहाँ पर पत्तियाँ गिरी हुई थी। आप इससे पहले पढ़ चुके हैं कि वन में पतझड़ का मौसम था, तो जब पतझड़ का मौसम होता है तो रास्ते पर पत्तियाँ भी गिर जाती हैं। तो leaves no step had trodden black, no step किसी कदम ने नहीं, हैड ट्रॉडन, ट्रॉडन मीन्स होता है पाँव से कुचलना, तो इन पत्तियों को कुचल कर किसी ने ब्लैक नहीं बना दिया था, काला नहीं बना दिया था, टूट फूट नहीं गई थी। ओह अरे, I kept the first, मैं रखूँगा पहले वाले मार्ग को, फॉर अनदर डे, किसी अन्य दिन के लिए। दो रास्ते गए हैं तो पहले वाला रास्ता जिस पर काफ़ी लोग चले हुए हैं उस रास्ते को मैं किसी अन्य दिन के लिए रखता हूँ। येट नोइंग, फिर भी जानते हुए, हाउ वे लीड्स, कि रास्ता कहाँ ले जाएगा, ऑन टू वे, मुझे किस मार्ग पर पहुँचाएगा। आई डाउटेड, मुझे संदेह है, if I should ever come back, if I should ever come, कि क्या मैं कभी वापस लौट सकूँगा। जहाँ से मैं यात्रा करने जा रहा हूँ, दूसरे वाले रास्ते पर जा रहा हूँ, क्या पुनः लौटकर मैं कभी यहाँ पर आ सकूँगा? और यहाँ से जो दूसरा रास्ता, सरल रास्ता गया हुआ जहाँ जिस पर काफ़ी लोग चले हुए हैं, क्या उस मार्ग को मैं अपना पाऊँगा? फिर कहता है I shall be telling this with a sigh, शायद भविष्य में क्या होगा, आई शैल बी टेलिंग, मैं उसे बताऊंगा, दिस इसे, विद ए साई, ठंडी आह भरकर दुख प्रकट करते हुए मैं बताऊंगा। शायद जिस मार्ग पर मैं जा रहा हूं हो सकता है मुझे पछताना पड़े इस मार्ग पर, तो मैं भविष्य में लोगों को बताऊंगा। समवेयर, कहीं, एजेस एंड एजेस हेंस, युगों युगों के बाद, हेंस मतलब आगे भविष्य में, तो आगे मैं इस बात को बताऊंगा, एक ठंडी सांस भरकर दुख प्रकट करते हुए शायद मुझे बताना पड़ेगा। टू रोड्स डाइवर्ज्ड, फिर कहता है टू रोड्स, दो सड़कें, डाइवर्ज्ड विभाजित हुई हैं, इन ए वुड, एक वन में, एक जंगल में। यहाँ से जिस रास्ते में मैं चल रहा हूँ यहाँ से दो रास्ते गुजरते हैं, एंड I, और मैं, आई टुक, मैं वही रास्ता लूँगा, वन लेस ट्रेवल्ड, जिस पर कम लोग चले, वन लेस, लेस मीन्स कम, ट्रेवल्ड यात्रा की गई हो बाय लोगों के द्वारा, जिस रास्ते पर कम लोग चले हुए हों मैं उसी मार्ग को अपनाऊंगा। And that has made all the difference, that has made, यह बनाएगा ऑल द डिफरेंस, संपूर्ण अंतर, पूरा अंतर इस बात पर होगा, मैं दूसरे मार्ग को अपनाऊंगा। तो कई लोगों के सामने सीधे रास्ते होते हैं, सरल से रास्ते होते हैं, जीवन में चलते चलते एक सरल सा मार्ग होता है जिस पर सभी लोग चलते हैं, दूसरा था थोड़ा कठिनाइयों से भरा हुआ जीवन होता है, कठिनाइयों से भरा मार्ग होता है, जो जो कठिनाइयों के मार्ग पर आगे बढ़ता है, जैसे पोएट ये चाहता तो और कुछ बन सकता था, लेकिन पोएट बना, इसने जीवन का उद्देश्य कवि बनना बनाया, दूसरे मार्ग पर चला और वह प्रसिद्ध हुआ पूरे वर्ल्ड में। तो जीवन में कभी-कभी ऐसे दो रास्ते आते हैं तो जिस पर बहुत से लोग नहीं चलते, लेकिन आप अगर उस पर चलते हैं और सफलता अर्जित करते हैं लेकिन आप चाहो तो पलटकर उस मार्ग पर, पहले वाले सरल वाले मार्ग पर दोबारा लौट नहीं सकते। एक मार्ग पर बढ़ जाने के पश्चात हम दूसरे मार्ग पर पुनः लौट नहीं सकते। That's all.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.